Hello friend, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में इंडियन ancienthistory के बारे में जानेंगे कि इसे कितने भागों में बांटा गया है और इनसे जुड़ी कुछ प्रमुख बातें। सो let us start. स्रोतों के आधार पर भारतीय इतिहास को तीन भागों में बांटा गया है। पहला pragetihasik kaal, दूसरा आद्य ऐतिहासिक काल और तीसरा ऐतिहासिक काल। pragetihasik kaal, जिसे इंग्लिश में Prehistorical period बोलते हैं, वह काल जिसके लिए कोई लिखित साक्ष्य उपलब्ध नहीं है और मानव का जीवन अपेक्षाकृत सभ्य नहीं था, उसे pragetihasik kaal बोलते हैं। इसमें pashan kaal आता है। दूसरा आद्य ऐतिहासिक काल, जिसे इंग्लिश में Proto-historical period बोलते हैं। इतिहासकार उस काल को आद्य ऐतिहासिक काल की संज्ञा देते हैं जिसमें लिखित साक्ष्य तो उपलब्ध हैं, परंतु उन्हें अब तक पढ़ा नहीं जा सका है और इस काल में मानव समाज सभ्य हो गया था। हड़प्पा की संस्कृति की गणना इस काल में ही की जाती है। तीसरा ऐतिहासिक काल, जिसे Historical period कहते हैं, लगभग 600 ईसा पूर्व के बाद का इतिहास ऐतिहासिक काल कहलाता है, जिसमें पुरातात्विक और लिखित साक्ष्य मिले हैं और उन्हें पढ़ा भी जा सका है। वैदिक काल, बौद्ध काल, जैन काल, मौर्य काल, इन सब में इस काल की जानकारी मिलती है। Robert Bruce Foot को भारत के pragetihasik kaal के अध्ययन का संस्थापक माना जाता है। वैश्विक स्तर पर Georgen Thomson ने इस काल को pashan kaal के रूप में विभाजित किया और तीन भागों में बांटा। पहला pashan kaal, दूसरा kasy yug और तीसरा louh yug. इन युगों को पत्थर के हथियारों और धातुओं की खोज के अनुसार बांटा गया है। pashan kaal, इस काल में मानव द्वारा जीवन में पत्थरों का उपयोग किया गया, जिसे pashan kaal कहा गया। pashan kaal को भी तीन भागों में बांटा गया, पूरा pashan kaal, मध्य pashan kaal और नव pashan kaal. और जिस काल में मानव ने हथियार और अन्य सुविधाओं के रूप में कांस्य धातु का प्रयोग करना सीख लिया, उसे kasy yug कहा गया। इसमें sindhu ghati sbhyta आती है। और जिस काल में मानव ने लोहे का प्रयोग करना सीख लिया, उसे louh yug कहा गया। भारत में उत्तर वैदिक काल से louh yug की शुरुआत मानी जाती है। तो ये थी ancienthistory के कुछ प्रमुख बातें। ancienthistory के अगले वीडियो में हम pashan kaal को विस्तृत में पढ़ेंगे। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, subscribe and comment.